हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। आपके जो emrs का सिलेबस है उसके अंदर अमेरिकन लिटरेचर में एक राइटर जिनका नाम है Nathaniel Hawthorne, इनके बारे में आज हम पढ़ेंगे। ठीक है, जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे वो सारे मैं आपको इसमें बताऊंगा और साथ में ये पीडीएफ आपको आपके जो कोर्स में वीडियो है उसके नीचे मिल जाएगी, प्रैक्टिस क्वेश्चन भी आपको मिल जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जो चीज़ आपको याद रखनी है वो है जन्म और मृत्यु के बारे में, है ना। इनका जन्म कब हुआ था? 4 जुलाई 1804 में इनका जन्म हुआ था। कहाँ पर हुआ था? सेलम मैसाचुसेट्स में हुआ था, यूएस में। और इनकी जो मृत्यु हुई थी वो हुई थी 19 मई 1864 में न्यू हैम्पशायर यूएस में। ठीक है, इनके फादर का जो नाम है वो आप देखिए, इनके फादर का नाम था डैनियल HAWTHORne. अब आप यहाँ पर एक चीज़ देख रहे होंगे कि इनके नाम में देखिए, जैसे जैसे मेरा नाम है श्याम मुजाउदिया, तो अब मेरे पिताजी का नाम तो मुजाउदिया ही रहेगा ना भाई, जो भी है सेम शर्मा है तो पिताजी का नाम भी शर्मा रहेगा, है ना, चेंज तो नहीं होगा। अच्छा, अमेरिकन लोगों में क्या होता है, इनके हिसाब से ये कर लेते हैं ना। कैसे करा देखो, इनके नाम में इन्होंने डब्लू को ऐड किया है बाद में, है ना। इसका रीज़न था कि ये कहीं ना कहीं अपने आप को अपने एंसेस्टर्स जो हैं, है ना, जो तो उनसे कहीं ना कहीं अपने आप को अलग करना चाहते, क्योंकि एक ऐसी घटना हुई थी, है ना, 1862 में इनके जो एंसेस्टर्स थे, है ना, उन्होंने कुछ जजमेंट दिया था, क्योंकि वो जज थे उस समय, जो कि कहीं ना कहीं इनको लगता है कि गलत है, तो इस वजह से, वो बताऊंगा मैं आपको क्या था पूरा डिटेल, तो उस वजह से इन्होंने क्या किया कि अपने नाम में डब्ल्यू एड कर लिया ताकि मैं कहीं ना कहीं उनसे अलग हो जाऊं। बात समझ गए आप? तो इसलिए आप देखेंगे कि इनके पिताजी के नाम में डब्लू नहीं है, लेकिन इनके नाम में आपको मिलेगा। तो इनके पिताजी का नाम था डैनियल HAWTHORne, इनकी माताजी का नाम था एलिजाबेथ क्लार्क मैनिंग। और इनके एंसेस्टर के बारे में पूछ लिया जाता है, क्योंकि एंसेस्टर्स देखिए वैसे तो आपने कभी नहीं पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ पे एक घटना है जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, तो इस वजह से याद रखिएगा। इनके जो एंसेस्टर थे वो थे विलियम HAWTHORne. ठीक है, इनके अंकल का नाम भी याद रखिएगा, रॉबर्ट मैनिंग। अच्छा, ये जो HAWTHORne थे ये साइकोलॉजिकल नॉवेल, अमेरिका में साइकोलॉजिकल नॉवेल के फाउंडर भी थे। साइकोलॉजिकल मतलब जो साइकोलॉजी से रिलेटेड चीज़ें जो हम देखते हैं ना, मन से रिलेटेड जो बातें है ना, जो मैं आपको एक और चैनल आपने देखा होगा जिसमें मैं आपको बताता हूँ पूरा लॉ ऑफ अट्रैक्शन, है ना, तो उस तरीके से जो साइकोलॉजिकल नॉवेल है उनके फाउंडर भी थे ये, तो ये क्वेश्चन भी बनता है, तो याद रखिएगा। ठीक है।
अब मैं आपको बताता हूँ कि इन्होंने जो है अपना नाम में डब्लू क्यों ऐड किया था। तो देखिए, इनके एक एंसेस्टर जिनका नाम था, इनके जो ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर जिनका नाम था जॉन हैथॉन, तो इन्होंने एक जजमेंट दिया था। उस समय क्या था, द सेलम विच ट्रायल्स, ये याद रखिएगा कभी एग्जाम में पूछ ले तो। द सेलम, सेलम नाम क्यों है, क्योंकि सेलम जगह का नाम है, है ना। तो the Salem witch trial were a series of hearing and prosecutions of people accused of witchcraft. वहाँ पे जो विचक्राफ्ट जो होती थी, है ना, जो एक काला जादू वगैरह जो किया जाता है, तो उस प्रकार के कुछ लोग थे तो जिनको जजमेंट दिया गया था, जिसमें 200 लोग जो थे वो दोषी पाए गए थे, जिसमें से 30 पीपल जो वो गिल्ट फाउंड हुए थे उनमें से कि हाँ ये 30 लोग जो है ये गिल्ट है। उनमें से ना जो 19 लोग थे उनको फांसी पे लटका दिया गया था, और इसके अलावा एक व्यक्ति जो है वो टॉर्चर के दौरान उसकी मृत्यु हो गई थी, इसका नाम याद रखने की आपको जरूरत नहीं है। और पांच लोग, कम से कम पांच लोग जेल में मर गए थे, ठीक है। तो ये जो घटना हुई थी, तो इस घटना से कहीं ना कहीं उनको लगता है HAWTHORNE को कि ये गलत हुआ था और ये इनके एंसेस्टर के जजमेंट की वजह से हुआ था। तो इन्होंने क्या किया कि अपने नाम में डब्ल्यू एड कर लिया था कि मैं उनसे कहीं ना कहीं अलग हो जाऊं ऐसा, तो इस वजह से इन्होंने नाम में अपना डब्ल्यू एड कर लिया था, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, Hawthorne probably added the W to his surname in his early twenties, है ना। और ये घटना कब हुई थी, ये 1692 एंड 1693 के बीच में हुई थी, ये उस समय की बात है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा दें। इसके अलावा इन्होंने जो है, अगर इनके अल्मा मेटर की बात करें तो इन्होंने बॉडोइन कॉलेज ज्वाइन किया था, और साथ ही साथ ये एडिटर भी रहे हैं। 1836 में ये अमेरिकन मैगजीन के एडिटर भी रहे हैं, ठीक है। और इनकी शादी सोफिया पेबोडी से इनकी शादी हुई थी 9 जुलाई 1842 में एक सेरेमनी के, के दौरान, ठीक है। इसके अलावा एक और क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि ये जो अब्राहम लिंकन लिंकन थे तो उनसे मिले थे, तो उनसे जब ये मिले थे तो इस एक्सपीरियंस के बारे में उन्होंने लिखा था उनके एक नॉवेल में जिसका नाम था चीफली अबाउट वॉर मैटर्स। तो ये क्वेश्चन और बनता है यहाँ से, ये याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। ये कौन सा कॉलेज ज्वाइन किया था, ये भी क्वेश्चन कई बार आता है, आपने एग्जाम्स दी होगी तो, है ना। और अभी तक जितना भी बताया सारा इंपॉर्टेंट है, आगे भी इंपॉर्टेंट ही बताऊंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ाएं। इसके बाद आप देखेंगे ये हो गया, ये हो गया, ये भी हो गया। इनके जो पिताजी थे, है ना, उनकी मृत्यु हो गई थी येलो फीवर की वजह से। और जब इनके पिताजी की मृत्यु हुई थी तो उस समय ये केवल चार साल के थे, है ना। तो इनके पिताजी की जो मृत्यु हुई थी येलो फीवर की वजह से हुई थी, उस समय ये चार साल के थे। और इनका करियर स्टार्ट हुआ था जब इन्होंने कॉलेज ज्वाइन किया था, है ना। 1821 टू 24 के बीच में इनका राइटिंग करियर भी शुरू हो गया था। एक सेकेंड।
आगे बढ़ाते हैं। एक और क्वेश्चन यहाँ से बनता है जो कि बनता है डार्क रोमांटिसिज्म के बारे में। तो ये टर्म भी इन्होंने ही डेवलप की थी। तो कई बार क्वेश्चन बनता है कि ये टर्म किसने डेवलप की थी, तो याद रखिएगा HAWTHORNE ने, NATHANIEL HAWTHORNE, ठीक है। ये अमेरिकन राइटर हैं, ये भी याद रखिएगा। इसके अलावा देखिए अब इनके कुछ इंपॉर्टेंट नॉवेल हैं, है ना। अभी जो मैं आपको बता रहा था, जो इनके प्यूरिटन्स जो थे एंसेस्टर, इनके जो एंसेस्टर थे ना वो प्यूरिटन थे, तो उनके बारे में एक वर्क है इनका जो कि आता है स्कारलेट लेटर में, है ना। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नॉवेल है। ये क्वेश्चन में मतलब एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भैया ये नॉवेल किसका है, तो ये नॉवेल याद रखिएगा किसका है। इसके अलावा इन्होंने यंग गुडमैन ब्राउन 1835 में लिखा, इथन ब्रांड 1850 में, the house of the seven gables, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट नॉवेल है, ये भी पूछा जाता है, 1851 में आया था, and the Blithedale romance 1852 में आया था, ठीक है। तो वैसे तो ये सारे नॉवेल मैंने आपको बता दिए जो कि इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा और भी नॉवेल हैं, उनके नाम मैं आपको लास्ट में लिख के दूंगा, तो वो आप एक बार पढ़ लेना उनको, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको अभी बता रहा हूँ। इसके बाद में कुछ इनकी शॉर्ट स्टोरीज भी हैं इंपॉर्टेंट, है ना। तो शॉर्ट स्टोरी कलेक्शन की बात करें तो ट्वाइस टोल्ड टेल्स, है ना, ये एक इनकी शॉर्ट स्टोरी है। ये टू वॉल्यूम कलेक्शन है और जिसको दो बार पब्लिश किया गया था, फर्स्ट में 1836 में, उसके बाद में 1842 में। इसके बाद Moses from an old man's, ये 1846 में आया था। इसके अलावा टेंगल वुड टेल्स, ये भी एक कलेक्शन है फेमस एंशियंट ग्रीक मिथ, जो कि पब्लिश हुआ था 1853 में, और ये स्पेशली किसके लिए था, चिल्ड्रन के लिए, ठीक है। अच्छा, ये बात मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि इन्होंने अपने आप को सेपरेट करने के लिए अपने नाम में डब्ल्यू एड कर लिया था, और किससे सेपरेट करने के लिए, इनके जो प्यूरिटन एंसेस्टर्स थे उनसे अपने आप को अलग करने के लिए, है ना। चलिए आगे बढ़ाते हैं। एंसेस्टर का मतलब तो आपको पता ही होगा, जो पुराने लोग जो होते हैं, है ना, जैसे पिताजी के पिताजी के पिताजी के पिताजी के पिताजी, है ना, वो। आगे बढ़ाते हैं। इसके बाद देखिए कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स है। इनको जो ब्रुक फॉर्म इन्होंने ज्वाइन किया था, तो इनको ब्रुक फार्म का, जो कि बोस्टन के पास था, ब्रुक फॉर्म का इनको एक चार्टर मेंबर भी बनाया गया था 1841 में। कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है ब्रुक फॉर्म वाला, तो याद रखिएगा। और फिर उस ब्रुक फॉर्म को इन्होंने अपनी शादी के बाद में उसको छोड़ भी दिया था, ठीक है। ब्रुक फॉर्म इन्होंने इसलिए ज्वाइन किया था ताकि कहीं ना कहीं ये थोड़े पैसे भी बचा सके, इस कारण से, ठीक है। वहाँ पे बहुत मेहनत भी करनी पड़ती थी, एक तरह से वो एग्रीकल्चर, मतलब जैसे खेतों में रह के वहाँ पे खुद के लिए सब कुछ सब्जियाँ उगाना करना, सभी काम अपना अपने आप से करना, वो चीज़ें यहाँ पे होती थी, ठीक है।
और इसके अलावा ये जैसा कि मैंने आपको बताया फिर अपने आप को इससे अलग भी कर दिया था इन्होंने, है ना, जो फार्म की जो हार्ड लाइफ थी उससे। कई इनका ज़्यादातर टाइम कहाँ पे निकला? न्यू इंग्लैंड में, ठीक है, जहाँ पे ये किसके साथ में रहे? Ralph Waldo Emerson, Henry David और उसके बाद में लुइस मेलकॉट के साथ में ये बाद में रहे, ठीक है। इसके बाद में देखिए इनको एक मौका मिला था किससे मिलने का, 1850 में एक ऑथर जिनका नाम था हरमन मेलविल, इनसे मिलने का मौका मिला था। और एक और क्वेश्चन बनता है कि हरमन मेलविल ने इनको एक नॉवेल डेडिकेट किया था, तो उस नॉवेल का नाम क्या था? उस नॉवेल का नाम था मॉबी डिक। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बनता है, है ना भाई। हरमन मेलविल जो थे जिनसे मिले थे, तो उन्होंने HAWTHORNE को एक नॉवेल डेडिकेट किया था और इस नॉवेल का जो नाम था वो था मॉबी डिक। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बनता है। आगे बढ़ाते हैं। अब इसके बाद में 1842 में इन्होंने जो है शादी कर ली थी किससे? सोफिया एमिलिया पेबोडी से, ये याद रखिएगा। और इसके बाद में इनके एक लड़का और दो लड़कियां हुई थी, ठीक है। एक और चीज़ जो कि याद रखनी है कि जब इनके जो फ्रेंड थे, इनके एक फ्रेंड थे जिनका नाम था फ्रैंकलिन पियर्स, ठीक है, ये यूनाइटेड स्टेट के प्रेसिडेंट बने थे, है ना, फोर्टीन्थ। तो जब ये प्रेसिडेंट बने थे तो उसके बाद में चार साल तक, चार साल तक इन्होंने जो वहाँ के जो काउंसिल थे लिवरपूल में, उसकी पोजीशन को इन्होंने एक्सेप्ट किया था। किसने? HAWTHORNE ने। कब किया था? <coughs> जब इनके मित्र जो थे जिनका नाम था फ्रैंकलिन पियर्स, वो वहाँ के प्रेसिडेंट बने थे, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये याद रखिएगा। उसके बाद में ये वहाँ से फ्रांस चले गए और कुछ समय बाद में जो पियर्स से थे, है ना, वो और उनके मतलब जो पियर्स से और HAWTHORNE, ये कहाँ पे चले गए थे? न्यू हैम्पशायर में चले गए थे, है ना, हॉलीडे के लिए, White Mountains for a holiday. The elderly Hawthorne's health had decline. वहाँ पर जब ये घूमने गए थे तो वहाँ पे HAWTHORNE की जो हेल्थ थी वो कहीं ना कहीं डिक्लाइन हो गई थी और उनको कहीं ना कहीं स्टमक कैंसर हो गया था, इस वजह से वहीं पे इनकी मृत्यु भी हो गई थी। <coughs> अभी थोड़ा सर्दी खांसी हो गया है इस वजह से, सॉरी फॉर that. हाँ, तो वहाँ पे एक होटल में रुके थे और जहाँ पे इनकी मृत्यु हो गई थी HAWTHORNE की, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि इनकी मृत्यु कैसे हुई थी और वो जो इनके पिताजी की मृत्यु हुई थी, है ना, जब ये चार साल के थे। अब एक और क्वेश्चन बना बनता है कि इनको कहाँ पे दफनाया गया था। तो जो ब्यूरियल था जिसका नाम था स्लीपी हॉलो सिमेट्री, वहाँ पे इनको दफनाया गया था, जो कि कहाँ पे था? कॉन्कर्ड, है ना, मैसेचुसेट्स यूएसए में।
ठीक है, तो ये एक क्वेश्चन यहाँ से भी बनता है। अब यहाँ पे देखिए कुछ वर्क्स जो हैं इंपॉर्टेंट वर्क, ये सारी बातें हम ऑलरेडी कर चुके हैं, है ना, इसके बारे में। हाँ, एक और इसमें इंपॉर्टेंट है कि द बेल्स ऑफ लिन, ये एक वर्क है जो कि किसने लिखा था, लॉन्ग फेलो ने ट्रिब्यूट किया था। किसको ट्रिब्यूट किया था, HAWTHORNE को, है ना। मतलब Longfellow wrote a tribute poem, ये एक ट्रिब्यूट पोएम है जो कि लॉन्ग फेलो ने इनको आ, आ, क्या बोलते हैं, ट्रिब्यूट किया था, ठीक है, 1866 में। इनकी मृत्यु तो पहले ही हो गई थी, है ना। आ, ये तो हो गया था बुक फॉर्म के बारे में हम बात कर चुके थे। अब इसके बाद में एक ऑथर्स, यहाँ पे इनको दफनाया गया था, है ना, ऑथर्स रिच स्लीपी हॉलो एक सिमेट्री का नाम था, वहाँ पे इनको दफनाया गया था। ये भी एक क्वेश्चन है, यहाँ से बनता है। इसके बाद में देखिए इनका जो इंपॉर्टेंट नॉवेल मैं आपको बताता हूँ, फैनशॉ, ये एक इंपॉर्टेंट नॉवेल है जो कि इन्होंने एनोनिमसली पब्लिश करवाया गया था, क्योंकि देखिए उस समय ऐसा होता था कि क्या मालूम अगर ये अच्छा नहीं चला, नाम खराब हो जाए, इस वजह से तो इन्होंने एनोनिमसली मतलब बिना किसी नाम के इन्होंने पब्लिश करवाया था 1828 में। इसके बारे में एग्जाम में पूछा जाता है। फर्स्ट पब्लिश नॉवेल है ना, और ये किस बारे में था, ये इस बारे में था कि किस प्रकार से हमको हमारी लाइफ में एडजस्टमेंट करते हुए चलना चाहिए। जैसे कई बार ऐसा होता है ना, किसी ने थोड़ा कुछ कह दिया, हम परेशान हो गए, हमने हर व्यक्ति की बात को अपने मन पे ले लिया। तो इस नॉवेल में ये बताया गया है कि किस तरीके से हमको लाइफ को जीना है, how to live and spiritual integrity, किस तरीके से जीना है और किस तरीके से हमारी जो इंटेग्रिटी है, ईमानदारी जो है, स्पिरिचुअल, स्पिरिचुअल मतलब आध्यात्मिक ईमानदारी, जैसे कि कुछ नियम बने होते हैं कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो उसकी, उसको भी लेकर चलना है और किस तरीके से हमको जो है लाइफ को एडजस्ट करते हुए चलना है। देखो लाइफ एक साइकिल की तरह है, जो बैलेंस बना के चलेगा उसकी चलती रहेगी, वरना अगर आप ये सोचो कि ये ऐसा बोल रहा है, वो ऐसा कर रहा है, वो ऐसा बोल रहा है, तो तो आप फिर जी नहीं पाओगे। आपको अपने हिसाब से अपनी स्पिरिचुअल इंटेग्रिटी को लेके चलना पड़ेगा। ये इन्होंने इसमें बताया है। आप मेरी बात समझ गए होंगे, है ना। जैसे कि अभी आप देखो, जैसे हमारे भारत में देखो कई प्रकार के लोग रहते हैं, अलग अलग धर्मों के लोग रहते हैं, अलग अलग जातियों के लोग रहते हैं। तो वहाँ पे क्या होता है, कोई क्या कर रहा है तो हम उसको भी लेके परेशान, बोले ये ऐसा क्यों कर रहा है, ये इसको क्यों मान रहा है, वो वैसा क्यों कर रहा है, उसने ऐसा क्यों करा। तो अगर हम ये चीज़ें लेके चलेंगे तो हम खुद नहीं जी पाएंगे। तो ये बात इन्होंने इसमें बताई है, ठीक है। तो ये जो नॉवेल है ये किसके बारे में है, about adjustment, how to live and spiritual integrity. इसके अलावा दूसरा नॉवेल स्कारलेट लेटर, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये एक रोमांटिक नॉवेल है, एक मास्टरपीस भी कहा जाता है, है ना, 1850 में आया था ये। इसके अलावा the house of the seven gables, ये भी एक रोमांटिक नॉवेल है, 1851 में आया था। द ब्लिथडेल रोमांस, ये 1852 में। द मार्बल फॉन और द रोमांस ऑफ मोंटेबेनी, ये 1860 में। तो ये कुछ इनकी इंपॉर्टेंट नॉवेल है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा द डॉलीवर रोमांस 1863 में आया था, ये अनफिनिश्ड था, ये फिनिश्ड भी नहीं हुआ था पूरा। इसके अलावा सेप्टिमस फेल्टन और द elixir of life, ये भी अनफिनिश्ड नॉवेल था जिसको पब्लिश किया गया था 1872 में, ठीक है। डॉक्टर ग्रिमशेव सीक्रेट, ये एक रोमांस था, ये भी एक तरह से अनफिनिश्ड था, लेकिन ये 1882 में पब्लिश किया गया था, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इनके नॉवेल हैं, याद रखिएगा। ये वाले याद नहीं रखो तो इसके पहले वाले तो रखना ही रखना। इसके अलावा the life of Franklin Pierce, ये भी इंपॉर्टेंट है, ड्यूरिंग द 1852 इलेक्शन, है ना। ये एक बायोग्राफी थी, ठीक है, जो कि इन्होंने फ्रैंकलिन जो इनका जो इनके दोस्त थे उनके बारे में लिखी थी, ठीक है, जो जब वो फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट बने थे यूएसए के, है ना, उस समय की बात है। चलिए इसके बाद ये तो हो गया। हाँ, ये अब इनकी कुछ शॉर्ट स्टोरीज है जो मैंने यहाँ पे सारी लिख दी है, तो एक बार ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी, तो इनको एक बार आप सारी पढ़ लेना, है ना। वही है जो मैंने अभी आपको बताई, इंपॉर्टेंट मैंने आपको बता दी है। इसके अलावा ये इंपॉर्टेंट है तो एक बार आप इनको रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। The hollow of the three hills, है ना, ये सारी एक बार इनको रिवाइज कर लेना, क्योंकि कभी एग्जाम में ऐसा पूछा जा सकता है कि कौन सा इनका वर्क है, कौन सा इनका वर्क नहीं है, ठीक है। चलिए ओके एवरीवन, तो ये वाला वीडियो यूट्यूब पे भी जाएगा, तो मैं आपको बता दूं कि जो लोग भी emrs की तैयारी कर रहे हैं तो अभी आपको ये कोर्स ये कोर्स 1499 का है, लेकिन अभी दशहरा ऑफर चल रहा है तो अभी कल तक और रहेगा, तो अभी इसकी प्राइस आपको 999 दिखेगी, तो 999। इसके अलावा भी आपके पास एक कूपन कोड अवेलेबल होगा, तो अभी ये कोर्स मात्र 799 में आपको मिल जाएगा, जिसमें आपके सभी आ, आ, जो है मतलब कोर्स में जितना भी सिलेबस है आपका वो पूरा रहेगा इसमें, ठीक है। आपका ग्रामर, लिटरेचर, इसके अलावा आपका जो मैथ्स, रीजनिंग वगैरह है वो सारी चीज़ें आपको इसमें मिलेगी। तो अभी बिल्कुल फ़ायदे का सौदा है। अभी आप बिल्कुल, अगर आपने जैसे अभी वापस से फॉर्म भरा होगा, आपके पास दिन भी कम है, है ना, लेकिन आप आराम से तैयार कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो, ठीक है। मतलब वीडियो ही देखना है आपको केवल, और आपको कहीं कुछ ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ आपको कंटेंट पूरा मिलेगा इसमें, है ना। तो ये बिल्कुल आप सिस्टमेटिक तरीके से अपनी तैयारी कर सकते हैं और ये कोर्स आप layer 3 Education के ऐप पर जाकर ले सकते हैं, ठीक है। ये अभी ऑफर चल रहा है, एक दो दिन का है, उसके बाद में ये वापस से 1499 का हो जाएगा, ठीक है। layer 3 Education का ऐप आप डाउनलोड करें और वहाँ पे आपको मिल जाएगा। अगर कोई परेशानी आती है तो double nine double seven six five one two eight two इस नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बिल्कुल आप कोर्स लेकर, और इसमें पूरा ग्रामर भी मिलेगा जो कि आपको अदर एग्जाम में भी हेल्प करेगा। देखिए एक बार आपको ग्रामर तो पढ़ना ही पड़ेगा, और ग्रामर के सारी चीज़ें आप एक बिना अगर आप पढ़े एग्जाम देने जाओगे तो मज़ा नहीं आएगा, और अगर पढ़ के एग्जाम देने जाओगे तो अभी मेंस का एग्जाम हुआ था उसमें 100 में से लोगों ने 94 मार्क्स कवर किए। क्यों? क्योंकि सब कुछ पढ़ के गए थे। पढ़ के नहीं जाओगे तो वही 60-50 नंबर आएंगे और फिर वापस से एग्जाम देना पड़ेगी, फिर वही नंबर आएंगे, ऐसा चलता रहेगा। एक बार अगर आप अच्छे से पढ़ के चले गए तो एक ही बार में सिलेक्ट, ठीक है। चलिए थैंक यू एवरीवन, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.